नमस्कार दोस्तों, जय मां दुर्गा, जय मां भवानी। स्वागत है आप सभी का आज की नई वीडियो में। तो तुला राशि वालों, सावधान, जीवन का सबसे बड़ा सच आपके सामने आने वाला है। आने वाले अगले 24 घंटे में आपके जीवन में दिल जला देने वाली तीन ऐसी घटनाएं होंगी जिसकी आपने कभी सपने में भी कल्पना नहीं की थी। दोस्तों, आज का यह वीडियो आपकी जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखना। सर्वप्रथम शुरुआत करने से पहले माता रानी के भक्त अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करें, उसी के साथ कमेंट बॉक्स में अच्छे मन से जय माता दी जरूर लिखें। इन 24 घंटों में दोस्तों आपका मन कुछ बातों को लेकर बहुत परेशान रहेगा। ये बातें आपके व्यापार से जुड़ी हो सकती हैं, नौकरी से जुड़ी हो सकती है, परिवार से जुड़ी हो सकती है, आपकी रिलेशनशिप से जुड़ी हो सकती है या फिर पैसों से जुड़ी हो सकती है। इन बातों को लेकर आपके मन में एक दुविधा रहेगी, एक चिंता रहेगी। आपको समझ नहीं आएगा कि आखिर आपके साथ क्या हो रहा था, क्या हो रहा है और क्या होने वाला है। आप चिंतित रहेंगे, परेशान रहेंगे, मन ही मन काफी उदास रहेंगे। लेकिन हमारी सलाह आपको छोटी सी है कि चिंतित मन से दोस्तों आप कोई भी काम इस दिन मत करना। जी हां दोस्तों, अक्सर देखा गया है कि परेशान मन शैतान का घर होता है। इसीलिए दोस्तों आप इस दिन अपने आप को बहुत कंट्रोल करें, अपने आप को बहुत काबू में रखिए। जरा जरा सी बातों पर आपको गुस्सा आ सकता है, छोटी छोटी सी बातों पर आपको क्रोध आ सकता है, जो कि दोस्तों आपके जीवन को तबाह कर देगा। इसीलिए आपको खुद पर थोड़ा कंट्रोल करना होगा, अपने मन पर थोड़ा काबू करना होगा। हर एक बात को दोस्तों गुस्से से या लड़ाई झगड़े से आप नहीं सुलझा सकते। कुछ बातों को बैठकर शांति से हल करने का भी प्रयास करिए तो आपके कई सारे विवाद सुलझ जाएंगे। दफ्तर में दोस्तों आपके बॉस आपको काम के सिलसिले में कहीं बाहर दूसरे शहर भेज सकते हैं, यानी इन 24 घंटों में आपको काम के सिलसिले में यात्रा पर जाना पड़ेगा। यह यात्रा आपके लिए अच्छी रहेगी, मंगलमय साबित होगी, लेकिन अपने निजी वाहन से जा रहे हो तो जरा सतर्क रहना। दुर्घटना के आसार बन रहे हैं, इसलिए सभी सावधानियों का पालन करना और हो सके तो किसी को अपने साथ लेकर अवश्य जाना, अकेले मत जाइएगा। किसी को साथ लेकर जाओगे तो सब कुछ मंगल रहेगा। साथ ही दोस्तों, कामकाज में इस दिन आप काफी परेशान रह सकते हो, जिसके कारण आप अपनों को समय नहीं दे पाओगे, परिवार वालों के साथ समय नहीं बिता पाओगे और इसी के चलते आप अपने आप से नाराज हो सकते हैं। आपके अपनों का मन थोड़ा उदास हो जाएगा।
तो दोस्तों, हमारी सलाह आपको इतनी सी रहेगी, छोटी रहेगी कि काम करना आवश्यक है। ठीक है, आप काम करिए, लेकिन कुछ समय अपनों के साथ भी बिताइए। थोड़ा बहुत समय अपनों के लिए जरूर निकालिए ताकि आपकी दुविधाएं दूर हो सकें, ताकि आपकी मुश्किलें हल हो सकें और जो आपका मन बहुत समय से परेशान है, आप सही से जो निर्णय नहीं ले पा रहे, आप सही से जो फैसले नहीं ले पा रहे, उस परेशान मन को भी एक सही रास्ता दिखेगा, उस परेशान मन को भी एक सही मार्ग दिखेगा। साथ ही मित्रों, पैसों के मामलों में दिन बढ़िया रहेगा, धन का आना जाना लगा रहेगा, लेकिन यदि आप कहीं निवेश करने वाले हो तो बहुत सोच समझ कर करना, क्योंकि दोस्तों आपकी अक्सर यह गलती देखी गई है कि आप निवेश करने से पहले और कहीं पर खर्च करने से पहले विचार नहीं करते हो, सोचते समझते नहीं हो, जिसके कारण दोस्तों अक्सर आप गलत जगह निवेश कर देते हो, आप गलत जगह पैसा लगा देते हो और बाद में आपको पछताना पड़ी डी है। तो हमारी सलाह दोस्त आपसे यही रहेगी, इतनी रहेगी कि कहीं भी आप निवेश करने वाले हो, कहीं पर भी आप पैसा लगाने वाले हो, आप निवेश करने की सोच रहे हो तो जरा समझदारी से सोच समझकर बुद्धिमानी से निवेश करना, जल्दबाजी में। दोस्तों आपके द्वारा लिया गया कोई भी फैसला, कोई भी निर्णय आपके कामों को बिगाड़ देगा, आपकी मुश्किलों को हल करने के बजाय आपकी मुश्किलों को बढ़ा देगा। इसीलिए दोस्तों आपको जल्दबाजी अपने किसी भी काम में नहीं करनी है। आपको अपना हर निर्णय समझदारी से लेना है, सोच समझकर लेना है, क्योंकि जल्दबाजी में दोस्तों अक्सर आपके काम बिगड़ा जाते हैं। इसीलिए समझदारी से सोच समझकर अपने निर्णय लीजिए ताकि आने वाला समय आपके लिए और भी बेहतर समय हो सके। आप जल्दबाजी किसी भी बात की मत करिए। साथ ही मित्रों, आने वाला यह दिन बेरोजगार जातकों के जीवन में रोजगार के नए नए अवसर लेकर आने वाला है। जी हां दोस्तों, बहुत समय से यदि आप नौकरी के लिए भटक रहे हैं, बहुत समय से आप नौकरी के लिए परेशान चल रहे हैं, यहां वहां भटकने के बाद भी आपको कहीं से जॉब नहीं मिल पा रही, कहीं से नौकरी नहीं मिल पा रही, तो दोस्तों ये जो 24 घंटों का समय है, ये समय आपके लिए शानदार रहेगा। इन 24 घंटों में दोस्तों आपको किसी अच्छे पद पर जॉब मिल सकती है, किसी अच्छे पद पर आपको काम मिल सकता है जिसके लिए आप बहुत समय से परेशान चलते आ रहे थे। तो अब दोस्तों आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, अब आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि समय आपके साथ है। भाग्य का और किस्मत का आपको भरपूर साथ मिलेगा। तो ऐसे में दोस्तों आप बस थोड़ा सा संयम बरत लीजिए। जी हां दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, बस आप थोड़ा सा संयम बरत लीजिए। देर लगेगी लेकिन आपके जीवन में सब कुछ सही होगा, कुछ भी काम आपका नहीं बिगड़ेगा, सारे काम आपके बन जाएंगे। बस सभी चीजों को थोड़ा बहुत समय देना सीख जाइए। पारिवारिक जीवन दोस्तों आपका अच्छा रहने वाला है, खुशहाल रहने वाला है।
घर परिवार वालों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। अपनों के साथ समय बिताकर दोस्तों आपका मन भी काफी हल्का महसूस करेगा। अंदर ही अंदर से दोस्तों आपके अंदर आत्मविश्वास जागेगा कि हाँ, आपके अपने आप के साथ खड़े हैं तो आप बड़ी से बड़ी मुसीबत से भी लड़ सकते हैं। आप बड़ी से बड़े जो संकट का भी सामना कर सकते हैं, तो अपनों का साथ पाकर आपका हृदय गदगद हो जाएगा, जिससे कि दोस्तों तमाम परेशानियों से आपको छुटकारा मिल सकता है। अपने बच्चों के भविष्य को लेकर दोस्तों इस दिन आपको उनके साथ चर्चा अवश्य करनी चाहिए। देखिए, अपने बच्चों के साथ अपने मित्र की भांति बात करिए। उनके साथ ऐसे बात करिए जैसे वे आपके दोस्त थे। तब जाकर वे आपके साथ अपने मन की बात शेयर करेंगे। तब जाकर वे आपके साथ अपनी मन की बातों को कर पाएंगे। तो उनके साथ बात करिए और जानिए कि वे क्या करना चाहते हैं, भविष्य में उन्होंने क्या करने का सोचा है। वे यदि कोई व्यापार करना चाहते हैं तो उसमें उनकी मदद करिए। नौकरी करना चाहते हैं तो पढ़ाई लिखाई में उन्हें सही राह दिखाई है कि क्या करना उनके लिए सही है, क्या करना उनके लिए गलत है। इन बातों से ही दोस्तों आप अपने बच्चों के मन को जीत सकते हैं। आप अपने बच्चों की मन की बातों को जान सकते हैं। इसीलिए उनके साथ समय बिताना, उनके साथ बातचीत करना आपके लिए बहुत आवश्यक रहने वाला है, आपके लिए बहुत जरूरी रहने वाला है। तो आप उनकी बातों को इग्नोर मत करिए। साथ ही दोस्तों, पैसा इस दिन सोच समझकर खर्च करना, क्योंकि पैसों के मामलों में समय काफी अच्छा रहेगा। धन से जुड़े निर्णय इस दिन आपको लेने पड़ सकते हैं, तो पैसों के मामलों में आपको काफी सोच समझकर आगे बढ़ना होगा, काफी सोच समझकर अपना निर्णय लेना होगा। अन्यथा दोस्तों, जो जोश में आप अक्सर गलत कदम उठा लेते हैं, जो जोश में आकर आप अक्सर गलत निर्णय ले लेते हैं, जिसके कारण बाद में दोस्तों आपको पछताना पड़ता है। इसीलिए पैसों के मामलों में आपको काफी समझदारी से सोच समझकर आगे बढ़ना होगा, काफी बुद्धिमानी से अपना निर्णय लेना। ग्रह गोचर के आधार पर आज की वीडियो का निर्माण हुआ है और आपको पता चलेगा आपके लिए क्या सकारात्मक रहेगा, क्या नकारात्मक रहेगा। बहुत गंभीर बातें हैं। हर जगह आपका सिक्का जरूर चलने वाला है, यानी लोग आपकी बुद्धि और कौशल की तारीफ भर भर कर करेंगे, क्योंकि आपने दिमाग से और दिल से हमेशा दोनों से काम लिया है। कई बार हमारे सामने कोई महिला आकर हमसे विनती करने लग जाए तो हम भावुक हो ही जाते हैं और हमसे पहले उनका काम कर देते हैं। इसी को आकर्षण कहते हैं। और जो इंसान इन सब आकर्षणों में नहीं फंसता, उसके सामने चाहे पुरुष हो, स्त्री हो, बच्चा हो, बुजुर्ग हो, वह हमेशा दिमाग से काम लेता है। और कहते हैं ना, जिस प्रकार उबलते हुए पानी में हमें अपनी परछाई नहीं दिखती, उसी प्रकार से अशांत मन से हमें समस्याओं के समाधान नहीं दिखते।
जीवन में हर इंसान को बुद्धि का इस्तेमाल तो करना ही चाहिए, तभी वह जिंदगी में सर्वदा आगे रहता है। आपके घर में कोई एक ऐसा इंसान है दोस्तों जो आपसे सही ढंग से व्यवहार नहीं निभाता, जो आपके घर में रह रहा है, लेकिन आप जानते हैं कि यह मुझे अपना दुश्मन मानता है। ये मुंह मियां मिट्ठू बन रहा है, यानी मुंह पर तारीफ कर रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर हमारी बर्बादी चाहता है। ऐसे लोग होते हैं हमारे घर में, क्योंकि कलयुग का नाम ही काफी है। कलयुग का मतलब यह होता है कि बढ़ते कलयुग के साथ हमें घर घर में आपसी क्लेश, आपसी दुश्मनी देखने को मिलेगी और वह देखा जा रहा है। अब आप इन पर जान से भी ज्यादा भरोसा करते हैं। आप हमेशा से अपने घर के हर एक सदस्य पर भरोसा करते आए हैं तो इन पर भी करेंगे, स्वाभाविक सी बात है। लेकिन आपके भरोसे का बहुत गलत इस्तेमाल करने वाले, ये एकदम सच्ची बात है। देखिए, आपके परिवार की जो गुप्त बातें होती हैं, जैसे कि आपने कहीं पर कुछ दान दिया या फिर आपने कहीं पर कुछ खरीदा या फिर पारिवारिक क्लेश की जो भी बात है, जो कि आपकी गुप्त और निजी बात है, ये लोग उसे भी जगत में कर देते हैं कि उस व्यक्ति ने इतना खर्चा किया, उस व्यक्ति के साथ उसने ऐसा किया, हमारे साथ उसने वो किया, ये किया। तो ये जो गुप्त बातें हैं ये बाहर आ सकती है। परिवार की और परिवार से बाहर लाने वाला भी आपका अपना ही है, तो बहुत सावधानी के साथ कदम बढ़ाएगा और हो सके तो अपनी गुप्त बातों को आप गुप्त ही रखिएगा। ज्यादा लोगों पर भरोसा करेंगे तो अपने हाथों, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने के समान होगा। साथ ही साथ ऑफिस में आपको बहुत जरूरी जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। यहां आपको बड़ा ही सतर्क रहना होगा, क्योंकि हमने आपको सावधान कर दिया। यह बहुत बड़ी रिस्पांसिबिलिटी है, इसे आप छोटा मत समझिएगा। और जिंदगी में जिम्मेदारी इंसान निभाना सीख जाए तो लोग उस पर भरोसा करना सीख जाते हैं। लोग समझ जाते हैं कि यह इंसान कर सकता है, तो अपनी हर जिम्मेदारी को बखूबी निभाकर सभी की आंखों में आपको आना है, सभी के सामने आपको सिद्ध कराना है कि आप कोई छोटे मोटे खिलाड़ी नहीं हैं, आप भी लंबी रेस के घोड़े हैं। यदि आप लंबे समय से मकान या वाहन खरीदने की सोच रहे थे तो आपकी कामना पूर्ण हो सकती है, क्योंकि सूर्य ने मिथुन राशि में प्रवेश जमा लिया है और जो चंद्रमा है अब करके के बाद तुरंत ही सिंह राशि के लिए प्रस्थान करने वाले हैं। तो क्या मौका दोस्तों बनेगा, क्या संभावनाएं बनेगी? हो सकता है एकदम से पैसा आए तो कोशिश करिएगा उसे अच्छी जगह लगाएं। जैसे आपने जमीन खरीद ली, आपने घर खरीद लिया, अगर वह कुछ समय आपके अकाउंट में रहा तो गायब हो जाएगा, खर्चा हो जाएगा। इसलिए समय रहते इन्वेस्टमेंट सही जगह करना आपके लिए बहुत जरूरी है। हमारी यही सलाह आपको रहेगी।
संतान पक्ष से सुखद समाचार मिलेगा, मान सम्मान बढ़ेगा और बिजनेसमैन को यहाँ पर इन आठ दिनों के भीतर फंसे हुए धन की प्राप्ति होने वाली है। ऐसा पैसा जो फंसा हुआ था, आने रहा था। बिजनेसमैन लोग यह बात जानते हैं कि उनका पैसा जब फंस जाता है तो कितनी मुश्किलों के बाद आता है तो ऐसा कुछ होगा, लेकिन स्थितियाँ सुधरेगी और परिस्थिति पुनः एक अच्छे परिणाम आपको देना शुरू करेगी। आपके लाभ, आपके और आपके लव पार्टनर के बीच में पर्पस पर्पस परस्पर सहयोग बना रहेगा। तो पति पत्नी का जो बॉन्ड है दोस्तों, वह बहुत ही जबरदस्त रहने वाला है। आपके बीच में अंडरस्टैंडिंग रहेगी, एक दूसरे के प्रति समझ रहेगी, एक दूसरे को आप बहुत अच्छी तरह से समझेंगे, जिस वजह से नतीजा क्या निकलेगा। लड़ाई झगड़े पूरी तरह से समाप्त हो जाएँगे। साथ ही साथ पारिवारिक सुखों का विस्तार होगा और जिंदगी सही ढंग से सही पटरी पर दौड़ने लगेगी। बस एक बात का आपको खास ख्याल रखना है कि आपके जीवन साथी के घर वालों को आपको कुछ भी अपशब्द नहीं कहने हैं, क्योंकि दोस्तों यही से झगड़ा उत्पन्न होगा जो सब कुछ खत्म कर देगा। इतना हम आपको सचेत कर रहे हैं, इतनी हम आपको सावधानी दे रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों, आपका व्यापारिक स्थितियाँ तो काफी सुलभ है, लेकिन नौकरी पेशा इंसान के ऊपर जिम्मेदारी आएगी, बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगी, चाहे वह टीम को लीड करने की हो, चाहे कुछ बड़ा करके दिखाने की हो, तो वहाँ पर आपको बहुत प्रयास लंबे करने होंगे, क्योंकि कंपटीशन भी बहुत ज्यादा है। आप जानते हैं वहाँ पर एक दूसरे को गिराने के लिए कितने लोग बैठे हैं, तो खुद को हिम्मत दीजिएगा कि मैं कर सकता हूँ। देखिए, जो एक दीपक होता है उसे बस एक बार जलाया जाता है, उसके बाद वह अकेला सबसे लड़ता है, चाहे दूर आ जाए, आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, वह दीपक हमेशा जलता रहता है। सबका सामना वह अकेला करता है अपनी आखिरी सांस तक। वैसे आप भी हैं, आपको बस खुद को अंदर से जगाना है एक चिंगारी लगाने कि मैं भी कर सकता हूँ। और एक बार उतर जाइए दृढ़ मनोबल के साथ, फिर कितने भी राहों में कांटे आएँगे, आप सबका सामना करेंगे और आप कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। आप पक्का काम पूरा अपना उसका करके रहेंगे। अब साथ ही साथ दोस्तों, बात अगर आपके स्वास्थ्य की करें तो आपके घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनकी समय पर गोली दवाई का बेहद ध्यान रखें, क्योंकि घर में कुछ मेहमानों का आगमन हो सकता है जिस वजह से अनियमितता बन सकती है, थोड़ा सा संतुलन बिगड़ सकता है। उन्हें समय पर हो सकता है गोली दवाई देना भूल जाए, तो यहाँ आपको सावधान रहना है, क्योंकि नकारात्मक ग्रह जो है वह दोस्तों आपकी बुद्धि को शिथिल करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आप हर परिस्थिति में बुद्धि से काम लेते हैं और अगर आपको हराना है तो आपकी बुद्धि को कम करना होगा। विनाश काले विपरीत बुद्धि कहा जाता है।
जब इंसान का बुरा समय आता है तो उसकी बुद्धि खराब हो जाती है। तो आपको भगवत भक्ति को हथियार बनाना है। जीवन में जब भी परेशानियां हमारा दामन में आएं या दरवाजा खटखटाए तो हमारा फर्ज बनता है कि हम प्रभु की भक्ति में चले जाएं। जो इंसान प्रभु से जुड़ा रहेगा उसे जीवन में ना तो कोई परेशानी परेशान करेगी और न ही कोई समस्या का समाधान नहीं ढूंढ पाएगा। वह हमेशा हर समस्या का समाधान प्राप्त करेगा और भगवत भक्ति से अपने दुश्मनों को भी रास्ते से हटाएगा। लेकिन कोई एक ऐसा घर का भेदी है दोस्तों, जो आपकी ही लंका डुबाने पर तुला हुआ है। आप उससे जरा बच कर रहें। आपके घर की गुप्त बातें बाहर नहीं जानी चाहिए। अगर व्यापार की गुप्त बातें बाहर चली गई तो कॉम्पिटिटर उसका फायदा उठाकर आपको बड़ी मात दे सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, अब दो उपाय हम आपको बताना चाहते हैं। अगर आप गौर से कान लगाकर सुनेंगे तो फायदा ही फायदा होगा। सबसे पहला उपाय है दोस्तों, गुरुवार का। गुरुवार के दिन आखिर क्या लाभ आपको होने वाला है? क्या बड़ा बदलाव आपके जीवन में आने वाला है? गुरुवार के दिन एक बाल्टी जिसमें भी आप नहाते हैं, नहाने की जो बाल्टी आपकी, उसके अंदर एक चुटकी भर हल्दी डाल दीजिए और उस पानी से नहाते नहाते समय मंत्र कौन सा बोलना है? ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। बहुत चमत्कारी हो पाए हैं। इस उपाय को करने से तो इंसान का बृहस्पति मजबूत होता है। जब बृहस्पति मजबूत होगा तो यूं ही आपके काम बन जाएंगे, यूं ही पैसा आने लगेगा, भाग्य साथ देने लगेगा। अगला उपाय है सोमवार का। सोमवार के दिन शिव मंदिर जाना है। शाम के समय एक शुद्ध देसी घी का दीपक लेकर उसके अंदर थोड़े से काले तिल डालने हैं और अपनी प्रार्थना, अपनी मनोकामना करते हुए भोले बाबा के सामने उस दीपक को प्रज्वलित कर देना है। अब वहीं पर बैठ करके आप दोस्तों महामृत्युंजय मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। इससे भी फायदा आपको तत्काल होगा। आल